दोस्तों, आज भी हमारे देश में ऐसी जड़ी बूटी होती हैं जिनके बारे में लोगों को पता नहीं होता, या आज उतनी ज़्यादा कारगर हैं, उतनी ज़्यादा शक्तिशाली हैं जो पहले हुआ करती थी, लेकिन जानकारी के अभाव से लोग घास फूस समझते हैं और घास फूस समझकर फेंक देते हैं। लेकिन हम आपको इस चैनल के माध्यम से इनके फ़ायदे के बारे में बताते रहते हैं। जानकारी के माध्यम से दोस्तों हम आपको ऐसी जड़ी बूटी के बारे में, ऐसी वनस्पति के बारे में जो बहुत ही शक्तिशाली, बहुत ही असरदार है। जी हाँ दोस्तों, ये आपके शरीर में कमजोरी को दूर करती है, नपुंसकता को दूर करती है, धातु रोग दूर करती है, सिर दर्द समस्या दूर कर देती है, बवासीर की समस्या हो या खूनी हो या बादी राहत दिलाता है, गंजेपन की समस्या से छुटकारा दिलाता है। दोस्तों बाल झड़ने की समस्या हो उससे भी यह निजात दिलाता है। दोस्तों दोस्तों आजकल सफ़ेद बालों का होना, पकना, झड़ना यह बहुत आम हो गया है, उसको भी इस औषधि के माध्यम से दूर कर सकते हैं या फिर गंजेपन पर बाल उगा सकते हैं। जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं छोटा धतूरा धतूरा के बारे में। इसे अंग्रेजी में कोक लवर कहते हैं। दोस्तों गांव घर में इसे छोटा गोखरू कहते हैं, घाघरा कहते हैं। दोस्तों कहीं कहीं इसे लकटोवा कहते हैं क्योंकि कपड़े में चिपक जाते हैं, इसीलिए गांव देहातों में लिपटोवा भी कहते हैं। दोस्तों खाली पड़े स्थानों पर, खेत खलियानों में या सड़क के किनारे पाए जाते हैं। चलिए दोस्तों बताते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। दोस्तों वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पूरा ज़रूर देखें। दोस्तों अगर सरदर्द की समस्या है सबसे पहले क्या करें? दोस्तों इसके पत्ते को पीस लें, इसके पेस्ट को माथे पर रख लें, दो घंटे तक इसको दो घंटे तक इसको सर पे लगा के रखें। उसके बाद आपके सर का दर्द गायब हो जाता है। अगर आप सफ़ेद बाल हैं, अगर आपके बाल नहीं हैं, गंजा है सर, तो आपको इसके पत्ते पीस कर लगा लेना है। पंद्रह से बीस दिन करें, वहाँ पर फ़ायदा होने लगेगा, आपके गंजे सर पर बाल आने लगेंगे, आपके सफ़ेद बाल काले होने लगेंगे। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं तो उनका झड़ना भी रुक जाएगा। दोस्तों बात करते हैं बवासीर के बारे में। दोस्तों बवासीर होने पर इसके पत्ते पीस लीजिए, दस ग्राम दही के साथ सुबह शाम दो टाइम सेवन करें। ऐसा करने से आप खूनी बवासीर, वादी बवासीर, दोनों तरह के बवासीर ठीक कर देता है। दोस्तों हम बात करते हैं सर्दी खांसी ठीक होने के लिए। तो दोस्तों जैसा मौसम बदलता है लोगों को सर्दी खांसी समस्या होने लगती है। इसके पत्तों को छांव में सुखा लें और दूध के साथ पीस लीजिए। इसके पत्तों को छांव में सुखाने के बाद इसका पाउडर बनाकर दूध के साथ सेवन करने से सर्दी खांसी में आराम मिलता है। इसके बाद कैसे अपनी कमजोरी दूर कर सकते हैं? दोस्तों आजकल के समय में ज़्यादा कमजोरी से परेशान हैं क्योंकि लाइफस्टाइल इतना ज़्यादा ख़राब हो चुका है कि अपने शरीर को वो सारे पोषक तत्व दे ही नहीं पाते। तो चलिए जानते हैं कि कैसे इसका सेवन करता है करना है। इनके पत्तों को सुखाकर चूर्ण बना लें। दूध के साथ सेवन करने से आपके अंदर यौन शक्ति बढ़ती है, कमजोरी दूर होती है। बहुत सा सिंपल सा उपाय है। आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कैसे लगी आज की जानकारी कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। हम जल्द जुड़ते हैं नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।